बुंदेलखंड के महोबा में पारंपरिक तरीके से गन्ने से गुड़ बनाया जाता है, जिसकी बाजार में बहुत मांग है। आज MAHOBA NEWS की टीम ने खेत जाकर गन्ने से गुड़ बनाने तक के सफर की हकीकत को समझा। बुजुर्गों का कहना है कि शुद्ध गुड़ का सेवन करिए और स्वस्थ रहिए, और शायद उनके स्वस्थ जीवन का यही राज भी है। फिलहाल हमारे साथी कमल नयन जी आपको गन्ने से गुड़ तक के सफर से रूबरू करा रहे हैं।
नमस्कार, मैं MAHOBA NEWS से कमल नयन चतुर्वेदी। आज हम आपको दिखाने आए हैं गन्ने की खेती से गुड़ कैसे बनता है और गन्ने की खेती कैसे होती है। ये देखिए, ये माताएँ गन्ना काट के, ये गन्ना पिराई में जाएगा अभी, जहाँ पैच में रस निकाला जाता है, इसको साफ कर रही हैं और इसकी कटाई छिलाई हो जाएगी। इसके बाद ये जाएगा वहाँ पैच पर जाएगा, जहाँ इसका रस निकलेगा और रस को कढ़ाई में डाला जाएगा, जिससे आगे दिखाएँगे गुड़ बनने की प्रक्रिया। अभी ये छिलाई, गन्ने की छिलाई हो रही है। अभी जाके गन्ने के खेत पर वहाँ जाके दिखाएँगे पैच पर कि गन्ना रस पका के और गरम करके गुड़ कैसे बनता है। चलिए चलते हैं गुड़ बनाने की प्रक्रिया को दिखाने के लिए।
कि किसान की कितनी मेहनत के बाद हमारी थाली तक शुद्ध गुड़ पहुँचता है। सामने महिलाएँ खेत में गन्ने की कटाई कर उन्हें एक बड़े स्पेलर तक पहुँचा रही हैं। इसके बाद आप देख रहे हैं कि गन्ने को पिराई मशीन से उसका रस निकाला जा रहा है। रस निकालने के बाद उसे एक बड़े गर्म कड़ाहे में डाला जा रहा है। रस को कड़ाहे में डालने के बाद उसे धीमी आंच में पकाया जा रहा है। इस रस को पकाने में तीन से चार घंटे का समय लगता है। इस काम के लिए बहुत अनुभव की आवश्यकता होती है, क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही पूरे गुड़ को खराब कर सकती है। अनुभवी कारीगर ही जानते हैं कि इसे किस तरह और कितनी देर तक पकाना है। कड़ाहे में भरा गन्ने के रस गाढ़ा होकर बहुत थोड़ा सा बचता है। अब आप देख सकते हैं कि अब इस रस के पकने के बाद ठंडा होने का इंतजार किया जा रहा है। जैसे ही गन्ने के रस की चाशनी ठंडी हुई तो उसे कारीगरों द्वारा खेत में बनी मढ़ैया के नीचे जमीन पर भरे गड्ढों में कपड़ा बिछाकर भर दिया गया। थोड़ी ही देर में गुड़ गोल आकार में जम गया। अब यह शुद्ध गुड़ बाजार में बिकने को तैयार हो गया है।
ये देखिए, अभी दिखाया था जो पैच से पैच में गन्ना लगा के रस निकाला जाता है और रस को डिब्बों में भर के इस इसको देसी भाषा में कढ़ाया कढ़ाया कहा जाता है, कढ़ाव। बुंदेलखंड में इस कढ़ाव में गन्ने के रस को डाला जाता है, फिर ऐंधा में भट्टी ये इसको ऐंधा कहते हैं और इसमें आग डाली जाती है, इसके ऊपर एक कढ़ाव चढ़ा के इसको पकाया जाता है रस को, जिसकी प्रक्रिया गुड़ बनाने में लगभग तीन चार घंटे लगते हैं और वो रस पककर गुड़ बनता है। और गुड़ बनने के बाद हम एक झोपड़ी ऐसे बनाते हैं और गुड़ की परिया कहते हैं, परिया। तो हमारे यहाँ बुंदेलखंड में परिया बनती है, तो ये गड्ढे ये गड्ढे बनाए जाते हैं, उसमें एक कपड़ा बिछाया जाता है और इसमें वो गीला गुड़ कढ़ाई से निकाल के इसमें डालते हैं, तो इसमें परिया तैयार हो जाती है। ये ये देखिए, ये हमारे किसान भाई हैं जिनका ये खेत है और ये काफी सालों से ये गन्ने की खेती कर रहे हैं। तो भैया ये बताइए, गुड़ के क्या लाभ हैं?
गुड़ के अनेक लाभ।
जैसे कि?
जैसे कि स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, शुगर नहीं पैदा होता है।
अच्छा अच्छा, मतलब आपका कहना है कि पुराने जमाने से जो लोग गुड़ खाते थे तो उनको शुगर की बीमारी कम होती थी और शक्कर खाने से शुगर की जो आजकल जो शुगर ज्यादा लोगों में पाई जाती है वो शक्कर खाने से होते हैं।
शुगर की बीमारी नहीं होती थी ताकत
हैं?
इसके गुड़ के खाने से नहीं होती
अच्छा, तो गुड़ स्वास्थ्य के लिए अति लाभदायक है।
लाभदायक।
और ये बताया है भैया ने, जो हमारे किसान हैं, और ये परिया यहाँ डाल के कंप्लीट परिया देखिए, ये अभी ताजी है और जो बन चुकी है उसको मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये पूर्व में बनाई गई है उन्होंने, ये शायद सुबह या दोपहर में बनाई गई होगी। ये देखिए, ये ये गुड़ की परिया पूरी तरीका से कंप्लीट हो चुकी है, जिसका वजन लगभग पाँच से सात किलो होगा। और इसी के साथ बने रहिए MAHOBA NEWS के साथ, गुड़ खाइए, स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए।